हेलो एवरीवन, कैसे हो सब? cgl 2022 TIER-1 के मार्क्स SSC ने डिक्लेयर कर दिए हैं। नाउ इट्स टू लेट, बच्चों का इंटरेस्ट ही खत्म हो गया है मार्क्स जानने में, क्योंकि TIER-2 के एडमिट कार्ड्स भी आ चुके हैं। स्टिल आप लोग लॉगिन करके अपने मार्क्स चेक कर सकते हो। वेबसाइट थोड़ी सी हैवी होगी, सर्वर डाउन होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, एक बार देख लो, नहीं दिख रहे हैं कुछ देर के लिए छोड़ दो, दोबारा दिख जाएंगे। बट स्टिल कुछ बच्चे चेक कर चुके हैं, आई हैव पर्सनली कंफर्म्ड। अब cgl 2022 मेंस की बात करूं तो बड़ा भाई होने के नाते कुछ एक पॉइंट्स हैं जो मैं आप लोगों के सामने रखना चाहूँगा, क्योंकि ssc cgl के फील्ड की बात करूं तो आप लोगों में से मैक्सिमम लोगों से कुछ ना कुछ दो चार दिवालियां ज़्यादा ही देखी हैं मैंने। भाई सबसे पहले चीज़ तुक्केबाजी से थोड़ा बचना, क्योंकि इस बार नेगेटिव 1/3 है। और आप ये बात मान के चलो लगभग 3 लाख के आसपास बच्चे जो है मेंस देंगे, और इन 3 लाख बच्चों में लगभग 20,000 से ज़्यादा बच्चे आपको ऐसे देखने को मिल सकते हैं जो कि ऑलरेडी SSC, CGL, CHSL या कोई और SSC का एग्जाम से वो सिलेक्टेड हों, जो कि दोबारा एग्जाम दे रहे हों। तो बात, एक बात मान के चलो उन लोगों के ऊपर प्रेशर बहुत कम होगा। आप एक बार जब जॉब में होते हो दोबारा एग्जाम देते हो तो मतलब फ्री माइंड से देते हो, तो चांसेस थोड़े कम होते हैं। एग्जाम प्रेशर के अंदर अपन जो गलतियां करते हैं वो उनसे नहीं होंगे। अगर आप बेरोजगार और पहली बार मेंस दे रहे हो तो थोड़ा सा देख लेना, तुक्केबाजी है बचना। पेपर वैसे ही आएगा, देखो मतलब ये मत सोचो, हम अपने को हमेशा ऐसा लगता है कि यार काश थोड़ा टाइम और मिल गया होता, थोड़ा और पढ़ लेता, थोड़ा और पढ़ लेता। पेपर हमेशा ही आसान आते हैं SSC के। हो सकता है वहाँ पे आपको देख के लगे कि पेपर मुश्किल था, बट जब घर आके देखोगे तो आसान लगेगा, ठीक है। घर पे सबको आसान लगते हैं, एग्जाम प्रेशर के अंदर ही है अपन जो है थोड़ी सी गलतियाँ करते हैं। एक थोड़ा देख लेना आर्ट ऑफ स्किपिंग, भाई कौन सा सवाल करना है कौन सा छोड़ना है, इसका बड़ा वाइज डिसीजन लेना होता है और फटाफट लेना होता है। ईगो पे नहीं लेना कि नहीं मैं तो ये सवाल करके ही रहूंगा, कैसे हो सकता है कि ये सवाल मैं छोड़ दूं, ऐसे ऐसे तो मैंने बहुत सवाल देख रखे हैं, मैं तो अभी करूंगा इसको। कई बार होती हैं छोटी मोटी चीज़ें हल्की सी क्लिक नहीं करती दिमाग में, तो छोड़ दो उसको, जाने दो। एक समझदारी वाला डिसीजन लेना वहाँ पे बहुत जरूरी होता है। फट से छोड़ो, 5 सेकंड के अंदर डिसाइड कर लो कि ये सवाल करना है कि बाद के लिए छोड़ना है। और कोई एक टारगेट पहले से अपने दिमाग में लेके मत जाना कि भाई मुझे इतने तो लेके आने ही है, फिर इस हिसाब का मुझे पेपर अपना करना है, क्योंकि हो सकता है आप जैसा सोच रहे हो उससे थोड़ा बहुत 19-20 पेपर आ जाए, और उस वजह से अगर अपने को दिखा कि वैसी परफॉर्मेंस नहीं हो रही तो काम काम में एक्स्ट्रा प्रेशर लेकर अपना पेपर खराब ना कर लें हम, क्योंकि डिपेंड करता है। अगर पेपर बहुत ही ज़्यादा आसान हो गया तो हो सकता है आपको 260 भी कम लगे, या फिर मुश्किल पेपर आ जाए तो हो सकता है 250 भी ज़्यादा लगे, है ना। तो दैट डिपेंड्स, मतलब एक स्ट्रिक्टली मत कोई फिगर लेके जाना अपने माइंड में कि भाई मुझे इतने तो लेके ही आने आने हैं। दैट डिपेंड्स, जिस हिसाब से पेपर का हल्का फुल्का लेवल चेंज होता है आपके हल्के फुल्के मार्क्स आप लोग अप डाउन कर सकते हो, ठीक है। प्लस दूसरी चीज़, जैसा मैं हमेशा कहता हूँ, चॉकलेट खा लेना बड़ी सी एग्जाम सेंटर में अंदर घुसने से पहले। चॉकलेट अपना दिमाग को थोड़ा है एक्टिवेट कर देती है, मतलब बढ़िया रिजल्ट मिलता है। मैंने पर्सनली इन चीज़ों को करके देखा हुआ है। और वही सब छोटी छोटी बातें, एडमिट कार्ड लेके जाना, अपनी आईडी देख लेना, साथ में आपके टाइम पे पहुंचना वगैरह वगैरह, ये सब नॉर्मल चीज़ें हैं, अपना देख लेना, कोई दिक्कत नहीं है। प्री आप लोग देख चुके हो, वही सब चीज़ें मेंस के अंदर होनी है। और जैसे ही दोबारा आते हो, चाहे पेपर जैसा मर्जी हो जाए, ठीक है, छोड़ो एनालिसिस एनालिसिस ये और वो, आप तो बस ये देखो आपने पेपर दे लिया, एक दो दिन के लिए अगर चाहो तो मूड फ्रेश करने के लिए रिलैक्स हो सकते हो, अदरवाइज cgl 2023 दूर नहीं है, अभी एक डेढ़ महीने के बाद इसका नोटिफिकेशन आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। cgl 2023 की तैयारी में लग जाओ अभी से। जैसा 22 का प्रीलिम्स एकदम क्वालिफाइंग था, 23 का भी वैसे क्वालिफाइंग आना है, और मेंस का जो अभी पैटर्न है जो कि चेंज हुआ था उसी चेंज पैटर्न पे आपका मेंस होगा।
तो तेईस की अच्छे से तैयारी कर लेना। अगर आपको लगे कि भाई बाईस में हल्की फुल्की नहीं अप डाउन हो गई है, कोई दिक्कत नहीं है। बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जिनका फर्स्ट अटैम्प्ट में नहीं निकलता था और सेकंड अटैम्प्ट में वो लोग बहुत बढ़िया रैंक मार जाते हैं, ठीक है। तो देख लेना उसी हिसाब से अपने मॉक्स वगैरह लगा लेना, प्री के अलग मेंस के अलग, ठीक है। स्टिल अगर कोई बच्चा बाकी है तो धमाका सेल चल रही है टेस्ट बुक पे, जिसपे आपको भाई कोड लगाने से बी एच ए आई भाई कूपन का इस्तेमाल करने से, जहाँ पे पहले एक साल का पास मिलता था वहाँ अब दो साल का पास मिल रहा है, यानी अगले दो साल तक फिर आप अनलिमिटेड जितने मर्जी mock test लगा सकते हो। cgl की बात कर लो, सी सी एच एस एल हो गया, एम टी एस हो गया, इनके प्रीलिम्स और मेंस के अलग अलग पैटर्न के हिसाब से आपको यहाँ पे सारे पेपर मिल जाएंगे, पी वाई क्यू बेस्ड भी और नए क्वेश्चंस भी मिल जाते हैं, ठीक है। तो मॉक्स लगा सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया प्लेटफॉर्म है, ऑलरेडी लाखों बच्चे यहाँ पे रजिस्टर्ड है, ठीक है। तो देख लेना है, जैसे अगर गवर्नमेंट जॉब के अंदर अपने को आना ही है तो ट्राई करो, मतलब कि फटाफट आ जाओ, मतलब पकड़ के बैठे नहीं रहनी होती अपने कोई किताबें, क्योंकि देखो सिलेबस यही है आपका, है ना, चाहे आज करो चाहे कल करो, जब निकालना है किताबें वही पढ़नी है तो पहली बार में ढंग से करके निकाल लो। एक एक जैसे आपका अटेम्प्ट लेट होता जाता है उतनी मतलब प्रेशर बढ़ता जाएगा और पीछे जाते जाओगे आप एक किस्म से, आप वहीं की वहीं नहीं रहते हो अगर आप कुछ कर नहीं रहे हो तो एक किस्म से पीछे जा रहे हो। एफर्ट चाहे आप कितना ही लगा लो, अगर रिजल्ट नहीं मिलेगा उस चीज़ का तो एक किस्म से फायदा नहीं उस चीज़ का, है ना। तो दो नंबर से फेल होना या चालीस नंबर से फेल होना बात वही है, एक उस एक साल के लिए तो नुकसान वो उतना ही है, बट ये बात है जो दो नंबर से फेल हुआ है वो अच्छा ग्रो करके, थोड़ा सा ग्रो करके मतलब दोबारा सिलेक्शन ले लेता है। चालीस वाले को ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। तो थोड़ा देख लेना यार, मतलब आओ फटाफट घुस जाए एक बार गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के अंदर, फिर कुछ नया करो लाइफ में, है ना। कोई और एग्जाम की तैयारी कर सकते हो, अपना कुछ पैशन फॉलो कर सकते हो, घूमना फिरना, शादी वादी, मतलब बहुत सारी चीज़ें यार। अभी मतलब ऐसे नहीं बनना अपने को यार, पहले अटैम्प्ट में प्री नहीं निकला, सेकंड में मेंस में रह गए, थर्ड में फाइनल लिस्ट में नाम नहीं आया, मतलब कुछ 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 हो जाए, मतलब चार पांच अटैम्प्ट बच्चे यूं ही गिना देते हैं, पहले में ये नहीं हुआ, दूसरे में ये नहीं हुआ, तीसरे में ये नहीं हुआ। अरे जो आप चौथे अटैम्प्ट में जो आप सिलेक्शन लोगे, जो चौथे अटैम्प्ट के लिए जो तैयारी की थी वो पहले अटैम्प्ट के लिए कर लेते स्टार्टिंग में ही, तो हो जाती हैं चीज़ें, ठीक है। तो बस थोड़ा सा कंसिस्टेंसी के साथ चलना होता है अपने को जब भी आप cgl की तैयारी कर रहे हो, और स्पीड प्लस नॉलेज होती है जो आपको सिलेक्शन के पास लेके जाती है। नॉलेज धरी की धरी रह जाती है अगर आपके पास स्पीड ना हो तो, ठीक है। और स्पीड आप बना नहीं सकते अगर नॉलेज ना हो तो, नॉलेज के ऊपर ही आप स्पीड को का काम करोगे, ठीक है। तो चलो यार बेस्ट ऑफ लक, कोई दिक्कत नहीं है, फ्री माइंड से जाओ, अपना एग्जाम दो। टेंशन अगर ले रहे हो थोड़ी सी, अगर प्रेशर में हो तो इट्स ओके, इट्स नॉर्मल, एक आम बात है। इनफैक्ट सचिन तेंदुलकर ने भी ये बात कही थी कि मैं जब भी क्रिकेट खेल रहा हूँ, चाहे मेरा फर्स्ट डे हो या लास्ट डे हो, हमेशा मेरे ऊपर एक प्रेशर रहता था परफॉर्मेंस का। तो ये चीज़ कोई ख़राब बात नहीं है। अगर आपके ऊपर आप घबराहट सी हो रही है अभी मेंस देने से पहले, तो एक नॉर्मल सी बात है, क्योंकि आपने मेहनत की है, मतलब ये इस बात का प्रमाण है कि आपने मेहनत की है। जिस बच्चे ने मेहनत नहीं की वो घबराएगा भी नहीं, जो मेहनत करता है उसी को डर लगता है कि यार मेहनत खराब ना चली जाए, ठीक है। तो it's okay, it's part of the preparation. आप कोई पहले इंसान नहीं हो जिसके साथ ऐसा हो रहा है, सबके साथ ऐसा होता है, ठीक है। ऐसा कोई धुरंधर नहीं है जो ये कहते कि भाई मुझे बिल्कुल भी डर नहीं लगा था, अनलेस कोई लाइफ में इतना सिक्योर्ड हो कि उसको पता है कि एग्जाम मेरे लिए कोई मैटर ही नहीं करता, तो अलग बात है। लेकिन जिसके लिए एग्जाम मैटर करता है और जिसने मेहनत की है, हर इंसान को घबराहट हुई है एग्जाम देने से पहले, ठीक है। बट उस घबराहट को टैकल करके आप कितना अच्छे से परफॉर्म कर पाते हो, दैट इज व्हाट मैटर्स, ठीक है। तो चलो फिर इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Tata, take care, bye bye.